अखिल भारतीय छाजेड़ परिवार मंडल का ऑडिट करने से इनकार, देवस्थान समिति आयुक्त के आदेश को नहीं किया लागू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से शिकायत, महेंद्र मेहता और मिलाफचंद कमानी की वजह से सांचौर छाजेड़ परिवार में फूट, बिरामी में ट्रस्ट को करोड़ों का नुकसान। देश भर में जैन छाजेड़ समाज की अग्रणी संस्था के रूप में पहचाने जाने वाले अखिल भारतीय छाजेड़ परिवार मंडल जोधपुर का पिछले पांच वर्षों का ऑडिट होना चाहिए। बोर्ड के कामकाज में पारदर्शिता लाने के लिए बैठक के कामकाज की जानकारी सदस्यों को उपलब्ध करानी जानी चाहिए। हर माह प्राप्त होने वाली धनराशि की जानकारी, उसका विवरण कार्यालय के सामने प्रदर्शित किया जाए। देवस्थान समिति की आयुक्त प्रज्ञा केवल रमानी द्वारा दिए गए आदेश का पालन नहीं हो रहा है। उल्टे भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने का आरोप सदस्यों ने लगाया है। सदस्यों ने इसकी शिकायत सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की है। इस मामले का खुलासा सबसे पहले MPC News ने किया है। महेंद्र मेहता और मिलाफचंद कमानी दोनों समिति के सदस्य के रूप में पंजीकृत न होने के बावजूद कार्यालय में काम कर रहे हैं। सदस्यों ने यह भी आरोप लगाया कि उनकी वजह से करोड़ों रुपयों का नुकसान हो रहा है। सदस्यों ने उनसे इस्तीफे की मांग की है। अखिल भारतीय छाजेड़ परिवार मंडल के अध्यक्ष के चुनाव का विवाद देवस्थान समिति के पास चला गया। निर्वाचन अधिकारी के रूप में कार्यरत किशोरचंद छाजेड़ खुद ही अध्यक्ष बने। यह किसी भी नियम में फिट नहीं बैठता। ताराचंद तगराज मेहता और पारसमल बी छाजेड़ ने जोधपुर में देवस्थान समिति में शिकायत दर्ज कर दी है। चुनाव प्रक्रिया को संविधान के खिलाफ बताते हुए कार्यकारिणी को बर्खास्त करने की मांग की। ऐसा कई बार सुनने को मिला। किशोरचंद छाजेड़ द्वारा गठित नई कार्यकारिणी ने नियमों का पालन नहीं किया, इसलिए कार्यकारिणी के पूर्व अध्यक्ष अमृतलाल छाजेड़ को नियमानुसार कार्यकारिणी की बैठक बुलानी चाहिए। चुनाव अधिकारी नियुक्त किए जाए। उसके माध्यम से सदस्यों ने मांग की कि तीन महीने के अंदर आम सभा में अध्यक्ष, कार्यकारी अध्यक्ष, महासचिव, कोषाध्यक्ष का चुनाव किया जाए। इस संबंध में लखपत राज मेहता ने 21 अगस्त 2023 को चुनाव प्रक्रिया गलत तरीके से कराए जाने को लेकर शपथ पत्र दिया था। निर्वाचन अधिकारी स्वयं अध्यक्ष नहीं बन सकता। अमृतलाल छाजेड़ का इस्तीफा कहीं भी रिकॉर्ड में उपलब्ध नहीं है। कहा जा रहा है कि ट्रस्ट के लाखों रुपयों का घोटाला किया जा रहा है। सहायक आयुक्त को एक शुद्धि पत्र जारी करना आवश्यक था। सहायक आयुक्त द्वारा जल्दबाजी एवं उपलब्ध दस्तावेजों को नजरअंदाज करते हुए आदेश जारी कर दिया गया। अशोक कुमार मेहता ने शपथ पत्र भी दिया। इसमें कहा गया कि सहायक आयुक्त इस मामले पर निर्णय लेने में सक्षम नहीं है। मेहता द्वारा उठाई गई आपत्तियां उचित है। सहायक निर्वाचन अधिकारी कमलेश कुमार छाजेड़ की नियुक्ति कब और किसके अनुमति से की गई, इसकी जानकारी नहीं है। यह स्पष्ट नहीं है कि चुनाव अधिकारी ने कब इस्तीफा दिया, किसे दिया और नए अधिकारी का चयन किसने किया। यह स्पष्ट नहीं है कि सामान्य बैठक कब हुई और सदस्यों को कब नोटिस दिया गया। नतीजों में टिप्पणी की गई है कि यह चुनाव प्रक्रिया पारदर्शी नहीं है और इसलिए अमान्य है। रिकॉर्ड में उपलब्ध है कि अमृतलाल छाजेड़ का इस्तीफा 10 अक्टूबर 2021 को स्वीकार कर दिया गया और सहायक चुनाव अधिकारियों को चुनाव कार्यवाही पूरी करने का आदेश दिया गया। 13-14 अक्टूबर 21 को आम बैठक में किशोर चंद छाजेड़ की अध्यक्षता में कार्यकारिणी समिति यथावत कार्य करती रहेगी। साथ ही सहायक आयुक्त कार्य की मॉनिटरिंग करे। अखिल भारतीय छाजेड़ परिवार मंडल का पिछले पाँच साल का ऑडिट कराया जाए। बोर्ड के कामकाज में पारदर्शिता होनी चाहिए। बैठक की कार्यवाही की जानकारी सदस्यों को उपलब्ध रहनी चाहिए। मंडल के विकास के लिए दान देने वाले किसी भी व्यक्ति को यह महसूस नहीं होना चाहिए कि उसके धन का दुरुपयोग हो रहा है। प्रतिमाह प्राप्त होने वाले धन की जानकारी, उसका विवरण कार्यालय के सामने चस्पा किया जाए। साथ ही इसकी एक प्रति सहायक आयुक्त को भी दी जाए। 13 अक्टूबर 2023 को देवस्थान विभाग की आयुक्त प्रज्ञा केवल रमानी ने आदेश दिया कि सहायक आयुक्त इस मामले में सामाजिक, धार्मिक एवं धर्मार्थ संस्थाओं को उचित न्याय दिलाए। हालांकि सदस्यों का आरोप है कि इसकी अनदेखी की जा रही है और भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया जा रहा है। अखिल भारतीय छाजेड़ परिवार मंडल में अवैध गैरकानूनी गतिविधियां की जा रही थी। काम बहुत ही मनमाने तरीके से किया जाता है। पैसों का दुरुपयोग हो रहा है। हालांकि कार्यकारी बोर्ड में नहीं, कई को विभिन्न समितियों में लिया गया है। समितियों में सामूहिक रूप से मिलीभगत कर भ्रष्टाचार किया जा रहा है। गलत कामों के खिलाफ बोलने वालों की संख्या कम करने के लिए सदस्य आरोप लगा रहे थे कि गलतियों पर पर्दा डालने के लिए उन्हें बोर्ड में नहीं होते हुए भी विभिन्न समितियों में ले जाया जा रहा है। अब यह सब भ्रष्ट प्रशासन बेनकाब हो जाएगा, इसलिए सदस्यों का आरोप है कि आदेश का क्रियान्वयन टाला जा रहा है। अखिल भारतीय छाजेड़ परिवार मंडल समिति में सदस्य के रूप में महेंद्र मेहता और मिलाफचंद कमानी दोनों का देवस्थान विभाग में कोई रिकॉर्ड नहीं है, फिर भी दोनों अपने आप को सदस्य मान रहे हैं। दोनों गौशाला समेत विभिन्न पदों पर कार्यरत है। उन्हें 26 मई की बैठक में भी आमंत्रित किया गया है। ये दोनों भ्रष्ट है और करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचा रहे हैं। महेंद्र मेहता गौशाला समेत विभिन्न पदों पर कार्यरत है। उनकी जांच जारी है। महेंद्र मेहता ने बहुत नुकसान किया है। यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि इन दोनों को कार्यपालिका के लोगों का समर्थन प्राप्त है। सदस्यों ने इस बात पर नाराजगी जताई कि भ्रष्टाचार तो बढ़ रहा है, उस पर से भारी नुकसान हो रहा है। सदस्यों ने दोनों के इस्तीफे की मांग की है। चुनाव कानूनों का उल्लंघन किया गया है। हो सकता है इनमें डराना, मतदान प्रक्रिया में हेरफेर और निष्पक्षता और पारदर्शिता के सिद्धांतों की उपेक्षा शामिल है, लेकिन बात यहीं तक सीमित नहीं है। इस तरह के उल्लंघन उन लोकतांत्रिक सिद्धांतों का उल्लंघन करते हैं जिन पर हमारा समाज बना है। संविधान के अनुच्छेद छह बी तीन चार डी का पालन नहीं किया गया। धारा छह बी तीन बोर्ड के अध्यक्ष, कार्यकारी अध्यक्ष, महासचिव और कोषाध्यक्ष का चुनाव वार्षिक आम बैठक में सदस्यों द्वारा किया जाएगा। यह चुनाव प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव अधिकारी के माध्यम से आयोजित किया जाएगा। फॉर्म आठ संविधान के अनुरूप चुनाव न करने पर खारिज कर दिया जाएगा। सदस्यों ने यह भी कहा कि चुनाव अधिकारी खुद चुनाव में उम्मीदवार नहीं हो सकते। यह संभव नहीं है कि चुनाव अधिकारी खुद ट्रस्ट के अध्यक्ष हो। अखिल भारतीय छाजेड़ परिवार मंडल की 26 मई को बैठक में इन सभी मुद्दों को उठाया जाने वाला है। देखते हैं सदस्यों को क्या जवाब मिलता है। MPC news bureau, Jodhpur.